हेलो फ्रेंड्स, तो आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Renewable Energy Resources के Unit 1 के बारे में, और इसमें मैंने बहुत सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को कवर किया है। अगर इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और इस वीडियो पर अगर बहुत सारे लाइक्स एंड कमेंट आते हैं तो ही जाकर मैं नेक्स्ट यूनिट की वीडियो को अपलोड करूंगा। और रही बात क्लाउड कंप्यूटिंग की वीडियो, तो कल मैंने Unit 2 की वीडियो को अपलोड किया है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो जाकर उस वीडियो को पहले जरूर देख लीजिए। तो चलो इस वीडियो को हम लोग इंजॉय करते हैं। तो फ्रेंड्स चलो हम बात कर लेते हैं Renewable Energy के Unit 1 के बारे में, और चलो हमेशा की तरह जान लेते हैं कि इस पूरे वीडियो में किन-किन टॉपिक्स के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। ओके, तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे conventional and non conventional energy source के बारे में, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Solar Energy के बारे में देखेंगे, Wind Energy देखेंगे, बायोमास, जियोथर्मल, टाइडल देखेंगे, और उसके बाद देखेंगे mechanism of photo conduction in a PV cell, और उसके बाद देखेंगे Solar Cell array के बारे में जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और एप्लीकेशन ऑफ PV Systems के बारे में देखेंगे, और VI characteristics of solar cell को देखेंगे, और Solar Cells and उसके Types के बारे में देखेंगे। और हमेशा की तरह ये वीडियो हम लोग की Happy Ending हो जाएगी, और इन द लास्ट में आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे और बहुत ही मजा आने वाला है इस पूरे वीडियो में। तो सबसे पहले चलो बात करते हैं conventional and non conventional energy source के बारे में। अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिए क्योंकि मौसम बिगड़ने वाला है। ओके, तो Renewable Energy शुरू हो चुकी है, तो शांति से बैठो, कुछ दिमाग इधर उधर मत चलाओ, व्हाट्सअप, फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पे, यहाँ पे कंसंट्रेट करो। ओके, चलो सोर्सेज ऑफ एनर्जी के बारे में बात करते हैं। तो सोर्सेज ऑफ एनर्जी का सबसे पहले है कन्वेंशनल सोर्स और दूसरा होता है नॉन कन्वेंशनल सोर्स। तो अभी इन दोनों के बारे में बहुत अच्छे तरीके से बात करेंगे और इसको याद कर लीजिए, क्योंकि अगर आप एग्जाम में इसको बना देते हो तो शायद ही एग्जामिनर आपकी थ्योरी चीज़ें पढ़े, क्योंकि वो समझ जाएगा कहाँ इस बंदे को नॉलेज है। ठीक है, तो डायग्राम बनाने की कोशिश जरूर करिएगा एग्जाम में। तो कन्वेंशनल के अंदर दो पार्ट होते हैं, कॉमर्शियल होता है और एक नॉन कॉमर्शियल होता है। तो कॉमर्शियल में जैसे कोल हो गया, नेचुरल गैस हो गया, ऑयल हो गया, electricity हो गई, तो ये आपका कॉमर्शियल में आता है। नॉन कॉमर्शियल में कैसे हो गया, फायरवुड हो गया, ड्राई डंग हो गया। डंग मतलब गोबर, गोबर समझते हो ना आप में से जितने भी लोग विलेज एरिया में रहते होगे यार वो समझ रहे होगे, मैं भी सबको पता होगा। तो ड्राई डंग हो गया, जो सूखा गोबर होता है वो गांव में लोग जलाते हैं, बहुत सारे लोग उस पर खाना बनाते हैं, लिट्टी वगैरह बनती है। ठीक है, तो उस गोबर का भी यूज किया जाता है, हम लोग एनर्जी के रूप में यूज करते हैं। ठीक है, और स्ट्रॉ होता है, स्ट्रॉ मतलब पुआल, पुआल पता है ना, पुआल। अ, पुआल आपको, अ, जब धान की खेती होती है तो धान निकलने के बाद जो बचता है हम लोग उसको पुआल बोलते हैं। ठीक है, तो विलेज एरिया के जितने भी लोग हो गए, आप लोग, आप लोगों को सबको पता होगा कि पुआल क्या होता है। तो उन पुआल को भी यूज करके हम लोग एनर्जी जनरेट करते हैं। तो कैसे कन्वेंशनल एनर्जी में चीज़ें काम होती है वो आपको आगे पता चलेगा। और नॉन कन्वेंशनल जैसे हो गया सोलर, सोलर मतलब जो सूर्य से सारी चीज़ें हमें मिल रही होती हैं, जो लाइट मिल रही होती है वो सोलर के अंदर आता है। वाइंड, वाइंड एनर्जी होती है जो हवा के थ्रू से जनरेट की जाती है। टाइडल, टाइडल का मतलब क्या होता है, ज्वार। ज्वार का नाम लोग आप सुने होंगे ना, ज्वार भाटा वगैरह सुनते होंगे कि समुद्र वगैरह में आता रहता है, तो उसको वो होता है। तो इसके बारे में भी देखेंगे अभी हम लोग। बायोमास, बायोमास का भी आप लोग नाम सुने होंगे, ठीक है। जियोथर्मल, जियोथर्मल मतलब क्या होता है, मतलब पृथ्वी के अंदर से जो होती है ना गैस निकलती है, आ, गैस नहीं, पृथ्वी की जो हीट होती है, ठीक है, पृथ्वी की जो हीट से जो एनर्जी रिलीज होती है उसे हम लोग बोलते हैं जियोथर्मल बोलते हैं। और हाइड्रो तो आपको पता ही होगा, ठीक। तो ये सारी सोर्सेस ऑफ एनर्जी हैं। I hope कि ये सारी चीज़ें थोड़ी आपको समझ में आई होगी डायग्राम। तो चलो अब हम बात करते हैं conventional energy source के बारे में कि क्या होता है। तो मैंने यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट को लिखा है, तो जब एग्जाम में आप लोग लिखिएगा तो थोड़ा लेंदी करके लिखिएगा, ठीक है। तो पहले पॉइंट हम लोग इसको क्या दिए हैं कि इसको हम दूसरे नाम से भी जानते हैं, नॉन Renewable energy source के बारे में, नाम से भी जानते हैं इसको, ठीक है। तो एग्जाम में आपसे पूछ सकता है कि conventional energy source मत बताओ, ये नहीं लिखेगा, वहां पे बोल सकता है कि नॉन Renewable energy source के बारे में बताइए, कौन कौन से होते हैं, क्या कहते हैं। तो अगर आपको नहीं पता रहेगा तो कैसे आंसर करोगे, ठीक है। तो नॉन Renewable energy source भी इसे कहते हैं। और नॉन Renewable energy source का मतलब ये होता है कि उसे हम फिर से पैदा नहीं कर सकते। जैसे मान लो कोयला है, कोयला पैदा हुआ और फिर कोयला को हम लोग जला दिए, तो फिर वो कहाँ से आएगा, अनलिमिटेड मात्रा में नहीं है वो, समझ रहे हो? जो चीज़ अनलिमिटेड मात्रा में नहीं है वो नॉन Renewable energy source में आ जाती है। और जैसे कि आ, हवा हो गई, ठीक है, पानी हो गया, तो ये हमारे पास ईश्वरीय then है, ठीक है, ईश्वर के थ्रू हमें मिला है हवा, जो कि बहुत ज़्यादा मात्रा में है, तो इसलिए हम इसे Renewable energy source कहते हैं, ठीक है। तो अभी फोकस करो आप conventional energy source पे, जिसे हम लोग नॉन रिन्यूएबल सोर्स कहते हैं, ठीक। उसको देखो, sources of energy which are exhaustible can not be replaced if once they are used. वही मैंने बताया कि एग्जॉस्टिबल होती है, यानी कि एक बार जब ये हम इसे यूज कर लेते हैं, कोयला को जब हम एक बार यूज कर लेते हैं खत्म हो जाता है, तो फिर हम इसे नहीं रिप्लेस कर सकते। अब जैसे पेट्रोलियम आपको पता है कि आ, मतलब जो कंट्री जैसे सऊदी अरेबिया हो गया, इराक हो, आ, कतर हो गया, तो यहाँ पे बहुत मात्रा में पेट्रोलियम पाई जाती है, जो इस वजह से ही ये कंट्री अमीर है। लेकिन इन्हें पता है कि वहाँ पे पेट्रोलियम ख़त्म होने वाला है, ठीक है, मे भी कुछ फ्यूचर में पेट्रोल खत्म हो जाएगा अपनी धरती पे से, आपको भी पता होगा। और जब खत्म होगा तो इसलिए वो सब कंट्रीज क्या कर रही हैं, वो सारी कंट्रीज अपने कंट्री को इन पैसों को यूज करके वो लोग क्या बना रही हैं, टूरिज्म प्लेसेस बना रही हैं। अब देखो दुबई क्या करता है, बुर्ज खलीफा, पाम जुमेरा, इतनी सारी चीज़ें बना दी है जहाँ पे लोग विजिट, विजिट करते हैं और उससे उसकी बहुत ज़्यादा कमाई होती है।
तो यही है कि हम बात आते हैं अपने पॉइंट पे आते हैं। पेट्रोलियम क्या है, पेट्रोलियम कुछ दिन के बाद खत्म हो जाएगा, यानी कि एग्जॉस्टिबल है। नेचुरल गैस ये भी खत्म होनी है, ठीक है। तो उसका देखो इसके बाद available in a limited quantity, limited quantity में ही अवेलेबल, जैसे मैंने बताया पेट्रोलियम लिमिटेड क्वांटिटी में है, कोयल जो कोयला है वो भी खदानों से निकलता है, वो भी एक टाइम पे खत्म हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें लिमिटेड क्वांटिटी में हैं जो conventional energy source कहलाती हैं। और कॉज ऑफ पॉल्यूशन, अब देखो यार पॉल्यूशन होता ही होता है, जैसे कि आप लोग पता पेट्रोल की जितनी भी गाड़ियां चलती हैं डीजल वगैरह की, तो क्या है उससे पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा होता है। अब जो इलेक्ट्रिक वाली गाड़ियाँ आ चुकी हैं तो उसमें थोड़ा पॉल्यूशन कम, उसमें पॉल्यूशन कम होता है, ठीक है, पॉल्यूशन नहीं होता है। और जो कोल है, अगर हम कोयला जलाते हैं, पहले की ट्रेन देखो चलती थी, चलती थी तो कोयला उसमें यूज होता था, बहुत जगह पे कोयला को जलाया जाता, बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ में ये सब चीज़ें यूज की जाती हैं, तो क्या होता है वहाँ पे, तो वहाँ पे पॉल्यूशन होता है। तो ये जितनी चीज़ें conventional energy source होते हैं वो कहीं ना कहीं पॉल्यूशन का कारण है, ठीक। और एग्जाम्पल के तौर पे आप लिख देना कोयल, electricity, पेट्रोलियम, ठीक है। अब I hope कि मैं इतना आशा करता हूं आपसे कि इतने टॉपिक जानने के बाद, पांच टॉपिक के बाद आप पूरा पेज भर सकते हो बड़े आराम से, ओके। चलो, और इसके बाद अब बात करते हैं हम conventional energy source में कोल एनर्जी की। जो कोयला वाली एनर्जी है उसे थोड़ा हम अच्छे से जानते हैं, क्योंकि आपसे बोल सकता है कि conventional energy source के बारे में बताओ, या बोल सकता है कि कन्वेंशन नॉन कन्वेंशनल दोनों के बारे में बताओ, और इसके जो सोर्सेज हैं उनके बारे में भी थोड़ा डिस्क्राइब करो कि वो क्या होते हैं, कहाँ पाए जाते हैं, कैसे बनते हैं, वो सारी चीज़ें थोड़ी उसके यूजेस के बारे में पूछ लेता है, ठीक। तो वो सारी चीज़ अगर ऐसे पूछेगा डिटेल्स में आपके जब दस नंबर में आएंगे तो आप अच्छे से लिखना होगा आपको, ठीक है। चलो तो पहले पॉइंट पे देख लो, it is C E S. C E S means conventional energy source, मैं शॉर्ट में लिख दिया हूं यहाँ पे। तो ये conventional energy source होता है, कोल कोल एनर्जी जो होता है, कोयला से जो बनता है, form due to degradation of trees and plants, ठीक है। डिग्रेडेशन मतलब क्या होता है, इसे अगर हिंदी में देखें तो पतन होता है, ठीक है। तो ट्रीज एंड प्लांट का, ट्रीज एंड प्लांट को हम लोग काटते हैं, उसकी मदद से ही हम लोग कोयला वगैरह बनाते हैं, ठीक है। आपको पता ही होगा कि पेड़ों से भी कोयले बनते हैं। तो यानी कि हम लोग क्या कर रहे हैं यार, पेड़ों को काट के इसको बना रहे हैं, यानी अगर पेड़ को काटते रहेंगे पेड़ भी खत्म हो जाएंगे, ठीक। चलो, composed of mainly carbon and hydrocarbon. ये जो कोयला होते हैं मेनली इनके अंदर क्या पाया जाता है, कार्बन एंड हाइड्रोकार्बन पाया जाता है इसके अंदर, और ज़्यादातर इन्हें झारखंड के साइड में ज़्यादा पाया जाता है, उत्तर प्रदेश में भी, भाई हम लोग उत्तर प्रदेश में हैं तो जान लो उत्तर प्रदेश में भी कोयला पाया जाता है, मध्य प्रदेश में, बिहार में, और भी स्टेट हैं, लेकिन ये जो कुछ फेमस स्टेट हैं उनका नाम मैंने लिया, और ये इंडिया में है तो पता ही है। यूजेस देख लो, यूजेस हम क्यों करते हैं कोल एनर्जी का। अभी कोयला आपको ये अब मतलब मैं भी कुछ लोगों को पता है कि कोयला जो दुकानदार वाले होते हैं भट्टी में यूज करते हैं <laughs> कुछ पकाने के लिए, चाय बनाने के लिए, तो ठीक है वहाँ चाय बनती है, लेकिन जनरेट electricity, जो अपना मोबाइल आप चार्ज करते हो, ठीक है, जो बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ चल रही हैं, बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, तो वहाँ पे electricity को जनरेट करने के लिए करते हैं, ठीक है, जैसे कि पहले की जो ट्रेनें चलती थी क्या कोयले से ही चलती थी ना, तो वो सारी चीज़ें करने के लिए हम कोयला का यूज करते हैं। Power plants are use coal for heating the water. Power plants वगैरह जो बड़े-बड़े होते हैं वो क्या करते हैं, कोयला को जलाते हैं। क्यों जलाते हैं? वाटर को, मतलब पानी को गर्म करने के लिए। और जब पानी को गर्म करते हैं तो जनरेट स्टीम, यानी जब पानी गर्म होती है तो उसमें से क्या निकलता है, भाप। स्टीम मतलब होता है भाप, ठीक है, उसमें से भाप निकलता है। अब भाप निकलता है तो उससे क्या होता है, रनिंग टरबाइन, जो बड़ी-बड़ी टरबाइंस होती हैं उन्हें चलाने के लिए, ठीक है, उन भापों की मदद से बड़ी-बड़ी टरबाइनें चलती हैं और टर-, उनके चलने, टरबाइनों के चलने से क्या होता है, electricity जनरेट होती है। अब आपको समझ में आ रहा है कि बड़े-बड़े प्लांट क्यों करते हैं कोयला की यूज। सबसे पहले इसे जलाते हैं। जलाते क्यों हैं? पानी को गर्म करने के लिए। जब पानी गर्म होता है तो उसमें भाप निकलता है और भाप जब निकलता है तो उसके बाद टरबाइन उससे मतलब घूमती है, जब घूमती है तो electricity जनरेट होती है, ठीक। चलो, और, उम, फिर उसके बाद इन्वायरमेंट प्रॉब्लम्स क्या होती है कि जब हम कोयला को जलाते हैं तो ये कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि सी ओ टू प्रोड्यूस करता है, और जो कि कारण है ग्लोबल वार्मिंग का, ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग का कारण है, जो बहुत सारी बीमारियां आज के ज़माने में आ रही हैं, तो यही है। देखो यार, किसी भी चीज़ के एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस होते हैं। हम बहुत मज़े से टीवी देखते हैं, मोबाइल चार्ज करते हैं, electricity को यूज करते हैं, बल्ब जलाते हैं, बहुत मज़ा आता है। लेकिन उसके डिसएडवांटेजेस भी हैं कि हम इन सभी चीज़ों का फ़ायदा उठा रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हमारी जो इन्वायरमेंट है, हमारी प्रकृति है, वो ख़राब हो रही है। जो हम सांस ले रहे हैं वो, हाँ, मतलब वो सारी चीज़ें ख-, मतलब हो रही हैं। अब इंसान है यार, जब तक उसे कुछ होता नहीं तब तक वो जानता नहीं है। तो वही है, हमारा इन्वायरमेंट ख़राब हो रहा है इन सारी चीज़ों से, लेकिन ज़रूरतें भी हैं। तो वही है ना, सारी चीज़ों के एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस होते हैं, तो ये इन्वायरमेंट में प्रॉब्लम क्रिएट करती है। उसके बाद देखो प्रोड्यूस एस ओ टू, ये सल्फर डाइऑक्साइड को भी प्रोड्यूस करता है, और इसका कारण क्या होता है, एसिड रेन, जो अम्लीय वर्षा होती है। हम लोग, अ, जो भी यूपी बोर्ड से होंगे वो सब पढ़े होंगे, अ, अम्लीय वर्षा वगैरह होती है, कैसे होती है। तो अम्लीय वर्षा का जो कारण है, अगर जनरेट होता है यहाँ से सल्फर डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा मात्रा में, तो जो पानी होती है वो अम्लीय वर्षा होती है। और वैसे ही लोग कहते हैं कि जो बारिश का पहला पानी होता है, जो बारिश का मौसम आता है, जब पहली बारिश होती है तो उसमें क्या होता है, एसिड रेन होता है वो, ठीक है। तो शायद बहुत सारे लोग कहते हैं कि उसमें निकलना नहीं चाहिए, नहाना भी नहीं चाहिए, तो वो होती है, कारण होता है एसिड रेन, ठीक। चलो अब बात करते हैं हम नेचुरल गैस के बारे में। नेचुरल गैस भी conventional energy source के अंदर आता है, ठीक है। चलो तो यहाँ पे है form by decomposition of dead animals, ठीक है। डिकम्पोजिशन मतलब क्या होता है, सड़न। सड़ना पता है ना, किसी चीज को बहुत दिन तक, बहुत देर तक तो वो सड़ जाता है। तो यही होता है कि जो नेचुरल गैस कैसे बनती है, तो ये बनती है डेड एनिमल, जो जानवर मर जाते हैं उनके मरने के बाद जब वो सड़ जाते हैं, सड़ते हैं, तो उनसे बनता है नेचुरल गैस। जो हम लोग ये गैस पे खाना बनाते हैं, ये सारी चीज़ें कहाँ से आती हैं, वहीं से आती हैं। जैसे पेड़ हो गए, Plant buried under the earth, और जो, अ, पेड़ पौधे जो जल के प्र-, पृथ्वी के अंदर दबे पड़े हैं, जो एनिमल्स दबे पड़े हैं, तो उन्हीं से ये सारी चीज़ नेचुरल गैस बनती हैं। आपको पता होगा कि पहले कंगारू बड़े-बड़े जीव रहते थे अपने धरती पे, तो बहुत सारी चीज़ें हुई अपने धरती पे, तो वो सारे चीज़ें मरी, मर गए। तो मरे तो कहाँ गए, धरती के अंदर ही गए। तो वो सड़े और सड़ने के बाद कोई तो एनर्जी वो जनरेट करेंगे, तो वहीं से वो बनती है नेचुरल गैस। ठीक, चलो, मेनली कंपोज्ड, uh, ऑफ मीथेन, इसमें ज़्यादातर देखा जाए तो मीथेन होता है। ठीक है, उसका देखो, it is cleanest fossil fuel, ये बहुत ही क्लीनेस्ट फॉसिल फ्यूल होती है। और फॉसिल फ्यूल मतलब क्या होता है, एक तरह का, हम इसे हिंदी में अगर समझने की कोशिश करें तो जीवाश्म कहते हैं, जीवाश्म ईंधन कहते हैं, जीवाश्म, जीवाश्म ईंधन कहते हैं। तो जीवाश्म ईंधन अगर मैं कह रहा हूं इसे, तो जीवाश्म, जीवाश्म, जीवों से अगर जो मिल रहा है, ठीक है। तो fossil fuels are made from decomposition plants and animal. जो भी फॉसिल फ्यूल्स होते हैं, कहीं नाम आए आपको तो अब जान जाना कि ये प्लांट्स एंड एनिमल्स के डिकम्पोज होने से ये बने, यानी कि उनके सड़ने से ये बने हैं, राइट, उनके अपघटन से बने हैं। चलो यूजेस अगर बात करें नेचुरल गैस की, तो हम ज़्यादातर इसका डोमेस्टिक यानी घरेलू काम में यूज करते हैं, गैस जो खाना वगैरह हम लोग बनाते हैं, और इंडस्ट्रियल में भी हम इसका यूज करते हैं, इंडस्ट्रियल ईंधन के रूप में हम लोग यूज करते हैं, इंडस्ट्रियल फ्यूल के रूप में यूज करते हैं। Used in thermal power plant for generating electricity, जो भी थर्मल पावर प्लांट होते हैं, ठीक है, जो भी थर्मल पावर प्लांट होते हैं वहां पे हम electricity को जनरेट करने के लिए भी इस नेचुरल गैस का यूज हम लोग करते हैं। अगर एडवांटेजेस की बात किया जाए तो it has a high carbonic value and it burns without smoke. इसके बाद देखो, अ, बहुत ही ज़्यादा मात्रा में कार्बोनिक वैल्यू होती है और इसे it burns without any smoke, ठीक है, बिना स्मोक के भी ये जल सकता है, ठीक। It can be easily transported through pipeline, अब पाइपलाइन के थ्रू हम इसे इजीली ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं one place to another place, right. तो ये बहुत ही, अ, इसका एक एडवांटेजेस है। आपको पता होगा कि बड़े-बड़े शहरों में आज की जो कुछ सिटीज़ हैं वहाँ पे जो ये गैसेस वगैरह डिलीवर की जाती हैं, पाइप अब लगा दी गई हैं, ठीक है, पाइप लगा दी गई है, पाइप बिछा दी गई है इन गैसों का। तो क्या होता है कि बहुत दूर तक नहीं जाना पड़ता है। अब इसके सेंटर्स काफ़ी दूर दूर तक हो जाते हैं, मतलब पास पास ही रहते हैं, लोग वहाँ पे जाके अपने सिलेंडर को भरवा लेते हैं। यानी पाइपों के थ्रू सारे जगह को कनेक्ट कर दिया जाता है और पाइपों के थ्रू ही इस गैस को डिलीवर किया जाता है one place to another place and they can easily use. Okay, चलो अब बात करते हैं हम नॉन conventional energy source के बारे में, और इसे हम लोग बोलते हैं Renewable energy source. एक चीज आपको मैं शॉर्टकट बताता हूं, जब नॉन का बात आए, जब नॉन कन्वेंशनल की बात आए तो समझ जाना कि रिन्यूएबल है, यानी कि रिन्यूएबल, यानी कि रिन्यूएबल के आगे नॉन नहीं लगा, नॉन लग गया तो रिन्यूएबल के आगे नॉन नहीं लगेगा, ठीक है। अगर conventional energy source है तो उसके पहले आप नॉन लगा देना, नॉन Renewable energy source, यानी कन्वेंशनल के पहले अगर नॉन नहीं है तो वो नॉन रिन्यूएबल है, अगर कन्वेंशनल के पहले नॉन लग गया तो वो Renewable energy source है, यानी कि रिन्यूएबल के पहले नॉन नहीं लगेगा। अब आप I hope कि समझ रहे होगे आप। चलो ये याद करने की टेक्निक है। चलो पहले नंबर बात करते हैं also known as renewable source of energy इसे कहते हैं, और source of energy which are inexhaustible. Inexhaustible मतलब यानी कि ये खत्म नहीं होती है, खत्म मतलब कि इसकी जो मात्रा है अपार मात्रा है, ठीक है, मतलब बहुत ज़्यादा मात्रा में। और नॉन conventional energy में मैंने बताया था जो भी रिन्यूएबल सोर्सेस होते हैं, जैसे आपका हो गया सूर्य की, सूर्य का हो गया, और जैसे कि आपका पानी हो गया, ठीक है, और आपका हवा हो गया, तो ये सारी चीज़ें ख़त्म नहीं होने वाली हैं, तो इसलिए ये इसके सोर्सेस है, Renewable energy sources हैं, ठीक है। Can be use to produce energy again and again, हम इनका यूज कर सकते हैं एनर्जी को प्रोड्यूस करने के लिए बार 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 बार। अब जैसे हवा है, हवा चल रही है, उससे हम एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं, कर लेते हैं, फिर वो हवा चल जाती है, हवा वो ख़राब तो नहीं होती है ना, ऐसा नहीं है ना हम उस हवा से कोई एक पत्ती चला दिए, घुमा दिए तो वो हवा ख़राब हो गई, नहीं, वो हवा चली जाती है, हम उसी की मदद से, अ, electricity जनरेट कर लेते हैं, ठीक है। चलो, not responsible for the cause of pollution. अब मुझे ये बताओ, जो हवा चल रही है हम उसकी मदद से टरबाइन को जब चला दे रहे हैं तो हवा आई चली गई, तो उसमें कहाँ पे पॉल्यूशन जनरेट हो रहा है? नहीं पॉल्यूशन जनरेट हो रहा है। और जैसे सूर्य की किरणें पृथ्वी पर आती ही आती हैं, आपको ही पता है, अगर उन किरणों को हम लोग यूज करके कुछ electricity बना ले रहे हैं तो वहाँ पे भी कोई प्रदूषण नहीं हो रहा है। लेकिन अगर वही बात हम कन्वेंशनल में बात कर रहे थे तो वहाँ पे क्या था, कोयला यूज कर रहे थे हम लोग, तो कोयला जब जला रहे थे तो एनर्जी तो मतलब electricity तो बन रही थी, ठीक है, लेकिन साथ में भाई साहब वो काला काला वो भी तो छोड़ रहा था जो था कि प्रदूषण, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहा था, सल्फर डाइऑक्साइड छोड़ रहा था, तो ये सारी प्रॉब्लम वहाँ पे थी। तो यही होता है कि not responsible for the cause of pollution. अब एग्जाम्पल की अगर बात करें तो जैसे हो गया हवा, पानी, Solar Energy, biomass, तो ये सारे कुछ इसके एग्जाम्पल्स हैं। चलो अब हम बात करते हैं Solar Energy के बारे में। तो Solar Energy अच्छे से समझिएगा, मैं बहुत ही छोटे-छोटे टॉपिक को लेकर चल रहा हूं। और एक बात और मैं कह देता हूं कि अगर आप इस चैनल पर नए हो यार तो सब्सक्राइब कर लो, सब्सक्राइब कर लो, ठीक है, और इस वीडियो को एक लाइक कर दो यार, जिससे मुझे पता चलता है कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लग रही है। और एक कमेंट कर दो, छोटा सा कमेंट कर दो कि this video is helpful for me, या इतना नहीं कर पा रहे हो तो इतना कर दो कि, अ, हेल्पफुल वीडियो इतना कर दो मेरे लिए। सच में यार मुझे दिल से बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग कमेंट करते हो, तो मुझे लगता है कि हाँ मैंने वीडियो बनाया आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा, फिर मुझे मोटिवेशन मिलता है कि मैं आपके लिए नेक्स्ट वीडियो जल्द से बनाकर अपलोड करूँ। तो if you want to support me then your welcome, you can comment. तो जल्दी जाओ कमेंट करो एंड, uh, हो सके तो दोस्तों को शेयर कर देना। अगर नहीं शेयर करना इस वीडियो को तो अगर आपके साथ का कोई दोस्त मिले तो इस वीडियो के बारे में जिक्र जरूर कर देना कि हाँ एक वीडियो है जो मु-, मैंने देखा, मुझे समझ में आया, तुम भी देख लो, आप भी देख लो, आपको भी समझ में आएगी। ब-, अगर इतना हो सके तो इतना कर देना मेरे लिए। ओके, चलो अब हम बात करते हैं Solar Energy के बारे में। तो Solar Energy में सबसे पहले पॉइंट को डिस्कस करने से पहले थोड़ा इस डायग्राम को समझ लो, आपको आसानी होगी समझने में। तो यहाँ पे है भाई साहब सन, ठीक है, मतलब भाई साहब नहीं यार, सन है, ठीक है। और यहाँ पर आपके प्लेट्स लगे हैं, सोलर पैनल्स जो होते हैं वो सोलर पैनल्स तो आम बात है ना, आप तो खेतों में लग जा रहे हैं, घरों पे लग रहे हैं, तो सोलर पैनल्स लगे होते हैं। और उसके बाद यहाँ पे इन्वर्टर और यहाँ पे लाइट जल रही है, ठीक है। तो Solar Energy कैसे आती है, कैसे काम होती है, वो देखते हैं। और उसको देखो, the amount of sunlight that strike the earth surface in an hour, एक घंटे में जितनी अमाउंट की एनर्जी स्ट्राइक होती है, यानी कि पृथ्वी पर आती है, टकराती है पृथ्वी पर आके, ठीक है, एक घंटे में, एक घंटे में यानी आधे घंटे एक घंटे में जितनी एनर्जी आके टकराती है ना, वो इतनी इनफ है, इतनी इनफ है कि पूरे दुनिया, पूरे दुनिया में जितनी एनर्जी कंज्यूम होती है एक साल में, उतना होता है वो। मतलब कि जितने अमाउंट में सूरज की रोशनी एक घंटे में पृथ्वी पर आती है वो इक्वल होता है उसके जितनी एनर्जी पूरी दुनिया यूज करती है एक साल में, यानी उतनी एनर्जी सूरज एक घंटे में हमें दे देता है। ओके, तो अब नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं, solar technology convert sunlight into electrical energy इधर through photo, uh, photovoltaic and, uh, panels और through mirrors that concentrate solar radiation. तो जो सोलर टेक्नोलॉजी है वो क्या करती है, सनलाइट को लेती है और उसे इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है। तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होने के बाद हम उसे यूज करते हैं, और ये किसके थ्रू होता है, photovoltaic के थ्रू कर सकते हैं, पीवी शॉर्ट में बोलते हैं, पैनल्स होती है, यही होता है पैनल्स, ठीक है, इनकी मदद से कर सकते हैं। और मिरर्स होते हैं जो कंसंट्रेट सोलर रेडिएशन, जो सोलर रेडिएशन हो रही होती है उसे कंसंट्रेट करते हैं, एक जगह पे करते हैं और फिर उसके बाद अंदर आता है, फिर इलेक्ट्रॉन्स वगैरह घूमते हैं। अभी आगे देखेंगे हम सारी चीजें। This energy can be use to generate electricity और बी स्टोर्ड इन बैटरीज और thermal storage. There are two main types of solar energy technology like photovoltaic. दो टाइप की Solar Energy technology, एक पीवी है और एक सीएसपी है, जो कंसंट्रेटिंग सोलर थर्मल पावर है, ये सीएसपी है, ठीक है। और जो सन होता है जो एनर्जी, अ, रेडिएशन के फॉर्म में सेंड करता है पृथ्वी पर, उसकी जो रेट होती है three point seven into ten to the power three point seven ten to the power twenty megawatt होती है, मेगावाट, ठीक है, मेगावाट होती है। तो इतनी स्पीड से, अ, एनर्जी इतनी आती है, अ, आपकी, हम्म, इतने रेट से आपकी, अ, जो भी सोलर रेडिएशन होती है वो आ रही होती है, ठीक है। चलो अब हम बात करते हैं Wind Energy के बारे में। तो Wind Energy क्या होती है, हवा वाली। चलो Wind Energy में क्या है, it is, uh, renewable energy source, renewable energy source है। और अगर हम इसे बोलें तो क्या है, नॉन कन्वेंशनल है, यानी कि रिन्यूएबल के पहले नॉन नहीं लगा है तो यानी कि कन्वेंशनल के पहले हम नॉन लगा देंगे, ठीक। Wind is used to produce electricity by converting the kinetic energy. Kinetic energy को अंडरलाइन कर लो, अभी मैं बता रहा हूँ काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, of air in motion into electricity. Kinetic energy of air मतलब एयर का काइनेटिक एनर्जी। तो काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, मैं यहाँ पे के ई, और पहले मैं हिंदी में लिख देता हूँ, गतिज ऊर्जा। गतिज ऊर्जा यानी गति से क्या समझ में आ रहा है कि जो भी कोई भी ऐसी चीज जो मूव कर रही हो, पहले इतना समझो, जो मोशन में हो, ठीक है, मोशन में हो, मोशन में हो, यानी कि अगर एक बॉल, एक बॉल को फेंकते हैं तो मोशन में जाती है तो उसकी भी एक काइनेटिक एनर्जी होती है, ध्यान से सुनना, होती है ना। तो वैसे ही जब हवा चलती है, ठीक है, देखो कोई भी ऑब्जेक्ट, कोई भी ऑब्जेक्ट, कोई भी ऑब्जेक्ट अगर वो मोशन कर रहा है, घूम रहा है, तो उसकी काइनेटिक एनर्जी होती है, ठीक। तो वैसे ही अगर हवा है, चल रही है, तो उसमें भी, तो अगर हवा चल रही है तो बहुत सारे पार्टिकल्स उसमें भी होते हैं, ठीक है। तो जब हवा चल रही है तो उसकी भी एक काइनेटिक एनर्जी होती है, ठीक है, उसकी भी एक काइनेटिक एनर्जी होती है। तो वही दिया हुआ है कि एयर का जो काइनेटिक एनर्जी होता है, ठीक है, यानी हवा भी एक जगह से दूसरी जगह मूव करती है ना, तो उसकी भी एक, अ, काइनेटिक एनर्जी होती है, ठीक। तो वही है, wind is used to produce electricity by, by converting the kinetic energy of air in motion into electricity, ठीक है। जो एयर की काइनेटिक एनर्जी होती है उसे हम लोग यूज करके टरबाइंस वगैरह चलाते हैं और उसकी मदद से electricity को जनरेट करते हैं। In modern wind turbine, wind, wind rotates the rotor blades. Rotor blades जो होते हैं उन्हें हवा, अ, क्या करती है, उसे रोटेट करती है। देखो ब्लेड्स लगे हैं ना, इसे हवा रोटेट करती है, आप लोग देखते होंगे। Which converts kinetic energy into rotational energy. अब देखो जो काइनेटिक एनर्जी हवा में है तो वो रोटेशनल एनर्जी में कन्वर्ट कर देती है, यानी कि जब ये घूमेगा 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 तो रोटेशनल एनर्जी होगी जनरेट, ठीक। The, this rotational energy is transfer by shaft which to the generator thereby producing electrical energy. अब ये शाफ्ट के थ्रू जाता है और वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को प्रोड्यूस करता है। Wind power benefits local community, जो भी लोकल कम्युनिटीज होती है उनके लिए ये बेनिफिट, बेनिफिशियल होती है। और वाइंड पावर जो होता है काफ़ी कॉस्ट इफेक्टिव होता है, क्योंकि यार ना इसमें कोयला खरीद के लाना पड़ता है, हवा का कोई पैसा थोड़ी ना लगता है, बताओ, तो इसलिए इसमें काफ़ी ये कॉस्ट इफेक्टिव होता है। ठीक है, चलो अब हम लोग बात करते हैं Biomass Energy के बारे में। तो Biomass Energy भी काफ़ी इंपॉर्टेंट। देखो जितनी टॉपिक मैं इसमें बता रहा हूँ, ये ना सोचना कि ये बस इंपॉर्टेंट, ये मैं पूरे यूनिट से जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ना उनको मैंने चूज किया है। ठीक है, अगर समझ में आया तो एक लाइक करो, अगर भूल गए हो नहीं लाइक किए तो अब कर दो यार एक लाइक एंड कमेंट भी कर देना। ठीक है, चलो Biomass की चलो बात करते हैं। तो ये भी Renewable Energy Source है, ध्यान देना। और बायो, Biomass, uh, is organic, ये ऑर्गेनिक होता है और meaning it is made of material that comes from living organism. Living organism से जितनी भी चीजें आ रही होती है ना, ठीक है, ये उन चीजों से बना होता है Biomass, such as plants and animals. ठीक है, अब देखो यहाँ पे देखो एनिमल है और इंडस्ट्रियल से आता है जो चीज़ें, ये जो पेड़, पेड़ों से जो चीज़ें होती है, एग्रीकल्चर क्रॉप्स जो होते हैं, ठीक है, उनसे आता है। और ये तो आप इमेज देख के समझ ही रहे होगे, नाम नहीं लूंगा यार। और ये मुन-, मुन-, म्यूनिसिपल जो होती है, सॉलिड वेस्ट जो होते हैं वहां से होता है। एक तरह समझ लो कचरा जो होता है, गोबर वगैरह जो चीज़ें होती हैं, ठीक है, गाय का गोबर जो होता है, ठीक है, अब प्योर भाषा में समझो तो वो सारी चीज़ें आपकी आती हैं Biomass में और उसकी मदद से हम लोग एनर्जी को जनरेट करते हैं। The most common biomass material used for energy are plants, wood and waste. ठीक है, तो इनको यूज करके करते हैं। There are called biomass feedstock. ठीक है, और उसके बाद देखो Biomass Energy can be a non renewable energy source, इसे नॉन Renewable Energy Source कह सकते हैं। ठीक है, तो ये होता है Biomass Energy। अब इसके बाद बात करते हैं Geothermal Energy के बारे में। तो जियोथर्मल को समझते हैं बहुत अच्छे तरीके से, क्योंकि दो नंबर में काफी बार आ सकता है आपका, इस बार भी आ सकता है। तो जियोथर्मल का क्या होता है? Geothermal energy is heat that is generated within the earth. तो ये Geothermal Energy जो होती है वो हीट होती है, गर्म होती है, ठीक है, और जनरेटेड विद इन द अर्थ, पृथ्वी के अंदर ये जनरेट होती है जो Geothermal Energy होती है। अब इसे कैसे यूज करते हैं बाहर दुनिया में, तो अभी देखेंगे। जियो मीन्स क्या होता है, ये जियो नहीं, ये वाला जियो मत समझ लेना जिसकी मदद से हम लोग नेट चलाते हैं, वो नहीं जियो, ये जी ई ओ है। जियो मीन्स अर्थ, मैं फनी के लिए बस जियो बोल दिया यार, ठीक है। चलो जियो मीन्स अर्थ होता है एंड, uh, थर्मल मीन्स होता है हीट।
ठीक है, यानी कि पृथ्वी की गर्माहट, ठीक, तो वही होता है जियोथर्मल। तो क्या होता है, it is renewable source that can be harvested for human use, ठीक है। Geothermal energy is heat produce deep in the earth core. हाँ, अर्थ का जो कोर होता है बहुत डीप में, और डीप वो क्या है, उनतीस सौ किलोमीटर, उनतीस सौ किलोमीटर नीचे जाओ, पृथ्वी के नीचे जाओ, क्रस्ट पे जाओ, ठीक है। तो क्रस्ट मतलब पपड़ी, मतलब अपने पृथ्वी की लेयर्स है ना, तो क्रस्ट पे जाओ, उनतीस सौ किलोमीटर नीचे जाओ, तो वहां पे जो होती है हीट ना, is the hottest part of our planet. और जो ये पार्ट है ना कोर वाला, ये अपने प्लेनेट पे सबसे गर्म पार्ट है, ठीक है। तो वहां से एनर्जी जनरेट करता है। अब देखो इंसान कितना खतरनाक है, सब काम तो इंसान ही कर रहा है, ठीक है। मतलब कहाँ कहाँ से चीजें उठा लाते हैं, मतलब जो भी खोज हो रही है, मतलब इंसान ना अगर पता करता नीचे कुछ गर्म चीज इतनी भी है कि नहीं है, मे बी और नीचे मे बी कुछ और होगा। अब तो वहाँ पे इंसान इतनी गर्म नीचे है ना कि कोई मेटल जा ही नहीं पाता, पिघल जाएगा, इतनी गर्माहट है नीचे। तो मे बी इन फ्यूचर इंसान कुछ और कर सकता है, तो देखते हैं, ठीक है। A small portion of the core heat comes from the friction and gravitational pull formed when Earth was created more than four billion years ago. <clears throat> और देखो जो ये हीट वगैरह आती है कोर से, ठीक है, ये फ्रिक्शंस की वजह से आती है और ग्रेविटेशनल पुल की वजह से आती है, ठीक है। अ, जैसे कि आपको पता है कि फोर चार बिलियन साल से पहले से पृथ्वी बनी है, तो वहाँ से सारी चीज़ें आती हैं। तो ये थोड़ा Geothermal Energy है, मैं पीछे की बातें नहीं करूँगा, गैलेक्सी, मिल्की वे, ये सारी चीज़ें मैं नहीं यहाँ पे बात करूँगा, ठीक। और ये डायग्राम देख लो कि ये जो नीचे हीट है तो ऐसे होल करके हम लोग ये डालते हैं, ठीक है, इंजेक्ट करते हैं, और <clears throat> जो पानी होती है, ठीक है, इसमें हम लोग डालते हैं, और मतलब नीचे से गर्म पानी फिर निकलती है, हॉट वाटर निकलता है, और वहाँ से फिर स्टीम भाप निकलती है, फिर बा, बा, बाफ जाता है। तो यहाँ पे कुछ टरबाइंस लगी होती हैं, टरबाइंस जब चलती है तो यहाँ से एनर्जी जनरेट होती है, और जब यहाँ से एनर्जी जनरेट होती है तो फिर आपका यहाँ पे जो भी टावर लगे होते हैं ना बड़े-बड़े, तो वहाँ पे जाती है, और फिर वहाँ पे स्टेशंस होते हैं, वहाँ पे जाती है, फिर वहाँ से सारे आपको पता होगा कि, अ, इधर-उधर लाइट्स को सेंड किया जाता है, मतलब भेजा जाता है, ठीक है। तो एनर्जी जनरेट करने की बहुत सारी टेक्निक्स है, हम लोग घर बैठे बस यूज करते हैं। तो सब्जेक्ट्स पढ़ो, थोड़ा मज़ा आएगा। अब Tidal Energy के बारे में बात करते हैं। तो ये क्या है भाई साहब, ये, ये इमेज में दिख रहा होगा कि यार कुछ तूफान जैसा आ रहा है, ऐसे उठ रहा है, तो ज्वार भाटा ऐसे ही कुछ होता है ना, तो वही है टाइडल, ठीक है। चलो टाइडल की बात करते हैं। तो Tidal Energy is a form of power produce by the natural rise and fall. जो natural rise and fall, natural rise and falls का मतलब क्या है कि जब समुद्र में लहरें उठती हैं, ऊपर उठती हैं, फिर नीचे जाती हैं, फिर ऊपर उठती हैं, फिर नीचे जाती हैं, तो ये होता है टाइड्स और ये हो रहा होता है with the help of gravitational interaction. जब ग्रेविटेशनल इंटरेक्शन होता है between earth, sun and moon. आपको पता होगा कि जब पृथ्वी के नज़दीक जब चंद्रमा आता है, आपको पता है चंद्रमा की ग्रेविटेशनल पावर बहुत है, ठीक है। जब वो पृथ्वी के नज़दीक आता है तो अपने समुद्र की लहरें ऊपर की तरफ उठती हैं। क्यों समुद्र मतलब क्यों लहरें उठती हैं? ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से, यानी कि चंद्रमा के पास ग्रेविटेशनल फोर्स ज़्यादा है, जिसकी वजह से जब वो पृथ्वी के नज़दीक आता है तो पानी का जो लेवल होता है वो ऊपर उठने लगता है और उसकी वजह से ज्वार भाटा वगैरह आता है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो मैं बहुत डीप में नहीं फिर जाऊंगा, मैं आपको बस बता रहा हूँ कि ज्वार भाटा कैसे बनते हैं, ठीक। Tidal energy is created using the movement of our tides and oceans. तो जो Tidal Energy कैसे बनती है, तो इसे हम लोग क्या करते हैं, जो ज्वार भाटा आता है, जो लहरें उठती हैं, उन्हीं की मदद से हम लोग इस एनर्जी को बनाते हैं। और where the intensity of the water, intensity मतलब घनत्व, ठीक है, intensity of the water from the rise and falls of tides is form of kinetic energy. अब मैंने बताया था कि जो भी चीज़ें मूव करती हैं तो उनकी एक काइनेटिक एनर्जी होती है, काइनेटिक एनर्जी जनरेट करती हैं। तो जब पानी की लहरें ऊपर नीचे जाती हैं तो उनकी भी एक काइनेटिक एनर्जी होती है। तो उनकी मदद से हम क्या करते हैं, जो भी टर्बाइंस होते हैं, ध्यान देना, टर्बाइंस नीचे प्लेस करते हैं। अभी मैं आगे इमेज दिखा रहा हूँ आपको, देखो ये पानी के नीचे ये सारी चीज़ें पानी में लगाई गई हैं टर्बाइंस, ठीक है। तो ये टर्बाइंस जो लगी होती हैं, तो जब लहरें उठती हैं तो टर्बाइंस घूमती हैं, ठीक है। तो टर्बाइंस घूमती हैं तो टाइडल स्ट्रीम्स, मतलब जो ज्वार की लहरें होती हैं, स्ट्रीम मतलब लहरें जो होती हैं, is a fast flowing body of water created by tides, मतलब ज्वार भाटा की वजह से जो लहरें बनती हैं ना ऐसे ऐसे, तो उनकी वजह से टरबाइन घुमाई जाती है। फिर टरबाइन जब घूमती है तो वो एनर्जी को जनरेट करती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ यहाँ पे दिया है, because water is much more dense than air. Dense मतलब होता है घना, घन, घना होता है, यानी कि जो पानी होता है ना हवा के मुकाबले ज़्यादा डेंस होता है, ठीक है। Tidal energy is more powerful than wind energy. तो आपका मे बी दो नंबर में आ सकता है कि क्या जो Tidal Energy होती है क्या ये पावरफुल होती है Wind Energy से ज़्यादा, यस या नो में आ सकता है, या कहीं पूछा भी जा सकता है आपसे। तो ये इंपॉर्टेंट है, Tidal Energy जो होता है बहुत ही पावरफुल होता है as compare to wind energy, ठीक है। Unlike wind, tides are predictable and stable. Uh, where tidal generators are used, uh, they produce steady, uh, reliable stream of electricity. ठीक है, मतलब ये स्टेडी मतलब एक स्थिर मतलब electricity को प्रोड्यूस करते हैं। रिलायबल स्ट्रीम होती है जो electricity की फ्लो होती है मतलब जनरेट करने की, वो आपकी स्थिर होती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपकी Tidal Energy में आती हैं और ये इमेज है, तो ऐसे इमेज आप बना सकते हो, समझ रहे हो, एग्जाम वगैरह में आप बना सकते हो। चलो अब बात करते हैं principle of solar photovoltaic energy conversion के बारे में बात करते हैं। तो ये क्या होता है, तो सबसे पहले PV cell working principle देखते हैं, जिसकी मदद से हम electricity को जनरेट करते हैं। और यहाँ पर आपको एक डायग्राम दिख रहा होगा, ये सूरज महाराज हैं, सूरज हैं, सनलाइट आ रही है और यहाँ पर आपका ये प्लेट लगा हुआ है सिलिकॉन वगैरह का जो भी है, ठीक। अभी आगे देखेंगे प्लेट में क्या-क्या होता है। तो ये आपका एक प्लेट लगा हुआ है, ठीक है, Solar cell लगा हुआ है और यहाँ पे आपका सूरज की किरणें पड़ रही हैं, इसमें इलेक्ट्रॉन है वो मूव कर रहे हैं और मूव कर रहे हैं। यहाँ पर एक पॉजिटिव कोर है, एक निगेटिव है, और जब इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं निगेटिव, तो इलेक्ट्रॉन पे क्या होता है, चार्ज निगेटिव होता है, तो ये यहाँ से निकलते हैं पॉजिटिव वाला इधर से और आपका यहाँ पे लाइट जल जाता है। तो यही सारी चीज़ें इसमें दी हुई हैं, मैंने लिखा है। Solar cells convert the energy in sunlight to electrical energy. Solar cells का काम क्या होता है, यही Solar cells होते हैं, ठीक है। तो Solar cells क्या करता है, convert the energy in sunlight to electrical energy. Solar cell sunlight की एनर्जी को, सनलाइट की जो भी एनर्जी होती है उसे इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। Solar cell contains material such as silicon, ये सिलिकॉन को कंटेन करते हैं जो, जो कि लाइट को एब्जॉर्ब करता है, लाइट की एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है। ये जो सोलर, ये, ये जो Solar cells है ये आपके क्या करते हैं, सिलिकॉन्स के बने होते हैं और जो सोलर सन की लाइट होती है उसे एब्जॉर्ब करते हैं। और <clears throat> energy knocks electron, uh, loose, the energy knocks electrons loose so they can flow freely and produce a difference in electric potential energy और वोल्टेज। तो देखो जब एनर्जी इस पे पड़ती है तो जो इस पे इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है, तो एनर्जी पड़ते ही इलेक्ट्रॉन मूव करने लगते हैं, लूज हो जाते हैं। ये देखो यही इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन्स लूज, तो यानी कि इलेक्ट्रॉन लूज हो जाते हैं। लूज का मतलब ये फिर इसमें घूमने लगते हैं इलेक्ट्रॉन, ठीक। The flow of electrons और negative charge creates electric current. तो जो फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है ना, निगेटिव चार्ज होता है, वो इलेक्ट्रिक करंट को बनाता है। और Solar cells के पास होती है positive, positive and negative contacts होते हैं, like the terminal in a battery. Battery में भी दो टर्मिनल होते हैं ना आपका, बैटरी एक होती है जिसमें प्लस एंड माइनस दो टर्मिनल होते हैं, वैसे ही यहाँ पे भी होते हैं, मैंने बताया एक निगेटिव एक पॉजिटिव। इस डायग्राम को एग्जाम में जरूर बना दीजिएगा। If the contacts are connected with the conductive wire, ठीक है, कंडक्टिव वायर के थ्रू जब कनेक्ट होते हैं, current flow from the negative to positive contact, तो जब करंट फ्लो होता है तो बल्ब आपका यहाँ पे जल जाता है। तो इसी डायग्राम को आप लोग जरूर बना दीजिएगा एग्जाम में, ठीक है। चलो अब जो ये मैं एक डायग्राम दिखा रहा हूँ आपको, इसमें क्या है, देखो ये single unit of PV cell है, ठीक है। तो एक सिंगल सेल है सिलिकॉन का जो बनाया जाता है, तो ये क्या करते हैं हम लोग सोलर मॉड्यूल में पहले कन्वर्ट करते हैं। तो इसको सबसे पहले हम एक बड़ा सा लेते हैं, उसमें सबको हम सेट कर देते हैं।
ठीक है। फिर इसको लेने के बाद फिर हम ऐसे करते हैं, अभी Solar array हम लोग देखेंगे आगे तो वो होता है, ठीक है। फिर सोलर पैनल बनता है, तो हम लोग बोलते हैं ना छत पे सोलर पैनल लगा हुआ, तो उस सोलर पैनल में भी, अ, solar unit and solar module को ही कंबाइन करके हम एक सोलर पैनल बनाते हैं जो एरे के फॉर्म में हम लोग ऐड करते हैं। तो ये देखो यहाँ पर हम चार मॉड्यूल को, अ, छह मॉड्यूल को ऐड किए हैं यहाँ पे, ठीक। चलो अब बात करते हैं हम लोग कंस्ट्रक्शन ऑफ photovoltaic cell की बात करते हैं। तो सबसे पहले इस डायग्राम को थोड़ा हम लोग देख लेते हैं। तो ये इसमें जो होल दिए हुए हैं रेड रेड से जितनी भी होल्स हैं ये आपके पॉजिटिव होल्स हैं, ठीक है, और जितने भी ब्लैक ब्लैक हैं वो आपके निगेटिव होल्स हैं, ठीक है, जो कि इलेक्ट्रॉन को शो कर रहे हैं, ठीक है, वो आपके इलेक्ट्रॉन को शो कर रहे हैं। और यहाँ पर आपको दो, अ, टर्मिनल्स हैं, जो एक पॉजिटिव है एक निगेटिव है, और यहाँ पे एक लोड लगा हुआ है और इस पर निकिल की प्लेटिंग की गई है, ठीक। और यहाँ पर आपको देखो लाइट की एनर्जी यहाँ पर आ रही है और ये एंटी रिफ्लेक्टिंग कोट है, मतलब एंटी रिफ्लेक्टिंग मतलब यानी कि अगर इस पर लाइट पड़ रही है तो रिफ्लेक्ट होकर वापस ना जाए, इसलिए यहाँ पर एक कोटिंग की गई है, ठीक। चलो अब हम थोड़ा इसको थ्योरी पार्ट को समझते हैं और साथ में इसको भी हम समझते चलेंगे। मैंने एक ओवरव्यू दे दिया इसका कि ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। द, द सेमीकंडक्टर्स, तो सेमीकंडक्टर्स क्या होता है थोड़ा हम इसे देख लेते हैं। तो एक तरह के सॉलिड सब्सटेंस होते हैं, जैसे कि आर्सेनाइड हो गया, इंडियम हो गया, कैडमियम हो गया, सिलिकॉन हो गया, ये सारे सेमीकंडक्टर होते हैं। और इनका काम क्या होता है कि जो electricity होती है, ठीक है, हीट, जो हीट होती है, जो हीट आता है सूरज की मदद से, electricity जो होती है वो पास कराते हैं, एक जगह से दूसरी जगह पास कराते हैं किसी भी एक पर्टिकुलर कंडीशन में, तो वो होते हैं आपके सेमीकंडक्टर, ठीक है। कंडक्टर मतलब क्या होता है, कंडक्ट करना, कंडक्ट करना, लेकर जाना, तो वही होते हैं सेमीकंडक्टर, ये सारे लोग होते हैं, ठीक है। तो सेलेनियम हो गया, गैलियम हो गया, used for making the PV cells. PV cells जो बनती है, ये देखो PV cells, ये जो PV cells बनती है ना, ये PV cells बनती है ना जो, वो इन्हीं सारी चीज़ों से बनती है, ठीक है। और PV cells क्यों बनाई जाती है, क्योंकि ये सेमीकंडक्टर क्यों होता है, क्योंकि ये जब लाइट आती है तो उस लाइट को लेते हैं, इसमें इलेक्ट्रॉन्स वगैरह होते हैं, मूव करते हैं, यानी कि उस एनर्जी को दूसरी जगह कंडक्ट करा कर लेते जाते हैं, तो इसलिए हम सेमीकंडक्टर इन सारे लोगों को यूज करते हैं। इसको सेमीकंडक्टर मटेरियल भी बोलते हैं। Mostly silicon selenium are use for making the cell. जो भी सेल वगैरह बनती है ज़्यादातर हम लोग सिलिकॉन एंड सेलेनियम का यूज करते हैं। The upper surface of the cell is made of the thin layer of p-type material, uh, so the light can easily enter into the material.
जो सबसे ऊपरी प्लेट होती है पी टाइप वाली, तो उसको हम बहुत पतला रखते हैं ताकि उसमें लाइट बहुत अच्छे तरीके से आसानी से आ सके। और मेटल रिंग होती है जो कि around P type and N type metal which acts like positive and negative output terminal respectively, ठीक है। The output voltage and current obtained from the single unit of the cell is very less, okay. अब magnitude of the output voltage जो होता है वो आपका 0.6 होता है वोल्ट, और जो करंट होता है आपका 0.8 वोल्ट, अ, 0.8 होता है, ठीक। The different com-, uh, combination of cells are used for increasing the output efficiency. If more than two cells are connected in series with each other, यानी अगर दो से ज़्यादा सेल्स कनेक्टेड हैं एक दूसरे से सीरीज में, तो क्या होता है, जो output, then the output current of the cell, cell का जो आउटपुट करंट होता है वो सेम ही रहता है, and their input voltage become doubles, और उनका जो इनपुट वोल्टेज होता है वो डबल हो जाता है, ठीक है। तो इस डायग्राम को याद कर लेना, एग्जाम में बना देना। Solar cell array के बारे में चलो देखते हैं ये क्या होता है। अगर अभी भी वीडियो को यार नहीं लाइक किए हो तो एक लाइक जरूर कर दो, ठीक है। कमेंट भी करके मुझे बताओ कैसा लग रहा है आपको। Working of solar cell array के अगर बारे में देखते हैं, यार वीडियो को पॉज करो, वीडियो को पॉज करो यार, पॉज करो, कमेंट करो। आप लोग कमेंट करते नहीं हो तो प्लीज यार पॉज करो, एक लाइक एंड एक कमेंट कर दो, ठीक है। चलो, और ज़्यादा अगर रिस्पॉन्स दोगे तभी मैं आगे की वीडियो बनाऊंगा, ठीक। पहले पॉइंट में बात करते हैं, the solar array is mainly responsible for passing the electric current. Solar array होता है ये मेनली किस लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, for passing the electric current. Electric current को पास करने के लिए किसके पास, सोलर इन्वर्टर के भाई साहब के पास, ठीक। जब, जब sun arrays falls on the surface, जब सूर्य की किरणें सरफेस पर पड़ती हैं तो solar panels the silicon cells take the energy. तो सिलिकॉन सेल्स यानी कि ये सिलिकॉन, ये सेल है ना, तो ये किसका बना है, सिलिकॉन का बना है ना, तो सिलिकॉन सेल होते हैं, तो ये उस एनर्जी को लेते हैं, ठीक। और एक चीज इसको देख लो, एक चीज इसको समझ लो, ये सेल है, इस सेल को मिला के मॉड्यूल बनाया गया, ये पैनल बनाया गया, और पैनल देखो इस एरे, इस एरे के फॉर्मेट में, अ, ऐड किया गया है, ठीक। चलो, through their conductive properties this silicon cell transform the sun arrays into electricity, ठीक। पहले देख समझ चुके हैं इस चीज को। When this conversion happen the electron within the cell charge up and start moving restlessly, uh, हम्म, ये भी समझ चुके हो। This motion form the electric current which passes from the wires to the solar cell array. तो ये हम शायद हम लोग सारी चीजें पीछे समझ चुके हैं, तो उसी से मिलता जुलता है Solar cell array, ठीक है। तो ऐसे ही काम करता है, आप लोग एक बार पढ़ोगे समझ में आ जाएगा। चलो, solar array, uh, what is the composition.
तो देखो solar arrays are made of photo PV cells कह सकते हैं, combined in a string, और each string has a maximum 20 panels align in a row. 20 panels होते हैं जो, अ, रो में अलाइंड होते हैं। और when electrically connected with a wire, जब इलेक्ट्रिकली, अ, कनेक्ट होते हैं वायर से, the solar panels form a large PV installation known as solar array. तो वहाँ पे solar panels form a large PV installation और उसे कहते हैं solar array. The larger the surface area the more panels are needed. यदि सरफेस एरिया ज़्यादा है, ज़्यादा है तो वहाँ पे पैनल्स की जरूरत ज़्यादा पड़ती है। यदि बहुत सारे पैनल ज्वाइंट एक दूसरे से तो वहाँ पे the array required will be higher, तो वहाँ पे एरे की जो रिक्वायरमेंट होगी ज़्यादा होगी। अगर मोर एरेज है, बहुत ज़्यादा एरे है, तो रिजल्ट उसका क्या आएगा, वहाँ पे बेटर electricity आपको मिलेगी। और जो फोटो, अ, photovoltaic पैनल जो होते हैं मेनली उनका जो वोल्टेज होता है 12 से 24 होता है, और 12 या 24 होता है। और depending on the electric power required the panel required to produce electric current can be more और लेस। ठीक, चलो अब बात करते हैं फीचर्स के, थोड़ा बात कर लेते हैं। और solar array prohibits, uh, light reflection. तो जो solar array जो होता है ना, प्रोहिबिट्स, प्रोहिबिट्स माने मना, मना होता है ना, ठीक है। तो प्रोहिबिट में प्रतिबंध लगाना या मना करना, तो यानी ये होता है <clears throat> कि लाइट रिफ्लेक्ट नहीं होती है। Solar array का ये फीचर है, जब लाइट आती है वो रिफ्लेक्ट होकर कहीं जाती नहीं है, वो अंदर ही जाती है ताकि अच्छे से जनरेट कर सके electricity, मतलब इलेक्ट्रॉन मूव कर सके। Thus it can hold the electricity from the sun arrays for a long time. तो इससे क्या होता है कि जब लाइट आपका रिफ्लेक्ट नहीं करता है तो लंबे समय तक ये आपके जो एनर्जी होती है सन वाली उसे होल्ड करके रखता है, ठीक है। So, mm, it has a distinct layout, distinct layout and come in different sizes for small and large area installation. And, uh, ये एक बहुत ही इसके मतलब एक बहुत ही अच्छी बनावट होती है, मतलब एक विशिष्ट बनावट, एक लेआउट होती है इसका। एंड, uh, ये डिफरेंट डिफरेंट साइजों में आ रहा होता है, स्मॉल बड़े एरिया में आ रहा होता है इंस्टॉलेशन के अकॉर्डिंग। एंड, uh, Solar cell जो होते हैं लाइट वेट होते हैं, मतलब बहुत वजन नहीं होते। आप लोग देखते होंगे कि कहीं कहीं पर कुछ ठेले वाले बाहर होते हैं ना, एक बल्ब जलाने के लिए भी Solar Cell लगा लेते हैं पैनल्स वगैरह, पीवी वाला, ठीक है, ठीक। It can hold the panel together efficiently, okay. It can, uh, it can function under harsh climate condition. Harsh मतलब कि, uh, आप लोग कह सकते हो कि बहुत सघन या बहुत कठिन कह सकते हो, कठोर कह सकते हो, तो बहुत हाई खराब अगर क्लाइमेट की कंडीशन है तो वहाँ पे भी ये अच्छे से काम करता है विदाउट किसी फेल्योर की वजह से। और it has a simple design, very easy to install. और आप लोग देखते होंगे कि बहुत ही सिंपल डिजाइन होता है, हम कैरी भी कर सकते हैं आसानी से, इंस्टॉल भी कर सकते हैं। और इसकी जो लाइफ होती है करीबन 25 साल कह सकते हैं आसानी से। और ये जो होता है हेल्पफुल होता है रेसिडेंशियल एंड कॉमर्शियल एप्लीकेशंस के लिए। तो ये कुछ आपके फीचर्स थे इसके। अब बात करते हैं Applications of PV Systems की बात करते हैं।
तो यहाँ पे एप्लीकेशंस क्या हो गए हैं पीवी की, तो हम सोलर स्ट्रीट लाइट के लिए यूज कर सकते हैं। आप लोग देखते होंगे सोलर स्ट्रीट लाइट पे क्या करते हैं, छोटा सा पैनल लगा देते हैं और वहाँ पे लाइट जलती रहती है, जैसे शाम होता है जल जाती है लाइट। टेलीकम्युनिकेशन रिपीटर स्टेशन पे यूज कर सकते हैं, वाटर पंप में यूज कर सकते हैं। वाटर पंप कैसे कि आप लोग देख लोगे आज के टाइम पे खेतों वगैरह में बहुत ज़्यादा यूज किया जा रहा है इसको। होम लाइटिंग सिस्टम में यूज किया जा रहा है, हम छत पे बहुत ज़्यादा यूज कर रहे हैं। सोलर व्हीकल्स के में यूज कर सकते हैं, नेवी-, नेविगेशनल एड्स में, laptop computers, cottage and remote residences में कर सकते हैं, पार्क्स इन रिमोट रीजन्स में कर सकते हैं, सप्लाइंग ओकेशनल पावर में कर सकते हैं। बहुत सारी जगह पर हम इसका यूज कर सकते हैं। ठीक, चलो V I characteristic of solar cells की बात करते हैं। तो यहाँ पर आई, I S C, आई जो दिया है, तो आई का मतलब होता है शॉर्ट सर्किट करंट। इस मतलब ये जो होता है I S C जो होता है ना, इसे हम शॉर्ट सर्किट करंट बोलते हैं। And it is measured by short circuiting the terminals. ये इसका ग्राफ है, ये करंट का है, इधर करंट फ्लो हो रहा है, इधर ये वोल्टेज का है। और जो ये है आपका वी ओ सी करके जो लिखा है, ये ओपन सर्किट वोल्टेज है। और ये होता है कि आ, ये मेजर करता है जब कोई भी लोड कनेक्टेड नहीं होता है, ठीक। और यहाँ पर एक पीएम है, तो ये मैक्सिमम पावर को डिनोट कर रहा होता है, ठीक है, ये मैक्सिमम पावर को डिनोट कर रहा होता है। और यहाँ पर जो आईएम है, ये, ये मैक्सिमम करंट को शो कर रहा होता है, ठीक। और यहाँ पर एक वीएम है, ये देखो यहाँ पर एक वीएम है जो मैक्सिमम वोल्टेज को दिखा रहा होता है, ठीक। एंड, uh, यहाँ पर देखो जो मैक्सिमम पावर आउटपुट जो इसका है formula P max, P max is equal to, uh, V max P into I max P, ठीक। तो ये इसका एक फॉर्मूला होता है। तो बहुत डिटेल्स में नहीं जाते हैं इसके, बस कैरेक्टरिस्टिक्स में आएगा तो आप इसको बना दीजिएगा ऐसे, और ये थोड़ा बहुत इसमें लिख दीजिएगा, ठीक। चलो solar cells and Types के बारे में देखते हैं। Solar cells are described as, as being photovoltaic irrespective of whether the source, uh, is sunlight और एन आर्टिफिशियल लाइट, ठीक। They are used as a photo detector, for example infrared detectors, ठीक, डिटेक्टिंग लाइट्स और अदर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन नियर द विजिबल रेंज और मेजरिंग, uh, लाइट इंटेंसिटी, तो इसलिए यूज करते हैं। Solar cells are often, uh, bundled together to make larger units called solar modules. अब यार देखो ये पीछे देख चुके हैं ना हम लोग, छोटे छोटे सेलर, एक Solar Cell था, इसे मॉड्यूल में हम ऐसे ऐसे ऐड करके ऐसे ऐसे ऐड करके बना रहे थे, तो वही ये दिया हुआ है। तो इसे मैं वही इसलिए फिर से नहीं समझा रहा हूँ, ये भी चीज़ है इसलिए नहीं समझाया फिर से। अब ये काम कैसे करता है देखो, solar cells is a sand, sandwich of N type silicon and P type silicon, ठीक है।
इसमें होते हैं N type and P type, और ये electricity जनरेट करता है किसी मदद से, by using sunlight to make electron hop across the junction between the different flavour of, uh, silicon. ठीक, जब सन, uh, when sunlight shines on the cell, जब पड़ती है, चमकती है, तो जो फोटॉन्स होते हैं, लाइट के जो पार्टिकल्स होते हैं, बम्बार्ड, uh, द अपर सरफेस, तो उसके ऊपर ही सरफेस पर वो बम्बार्ड होते हैं, पड़ते हैं, गिरते हैं। The photon carried the energy down through the cell. ठीक है, जो फोटॉन्स होते हैं carry their energy down through the cell, cell के थ्रू वो कैरी कर रहे होते हैं। <clears throat> The photons give up their energy to electrons in the lower P type layer. ठीक, the electron use this energy to jump across the barrier into the upper N type layer and escape out into the, uh, circuit. ठीक, following around the circuit the electrons make the lamp light up. ठीक, यानी कि लास्ट में आपकी लाइट जल जाती है। तो इस तरीके से ये काम करते हैं। और यहाँ पे Solar Cells के कुछ Types हैं, first generation, second जन, first generation, second generation, third generation. तो आप लोग इसे पढ़ लीजिएगा, सिंपल सा है, समझ में आ जाएगा। ठीक, चलो, and the last congratulation to all of you जिन लोगों ने अभी तक Video देखी, एंड ये Video हम लोग की Happy Ending हो चुकी है। Thank you so much for watching this video.